जी दोस्तों नमस्कार, मैं ज्ञानेंद्र झा अपने न्यूज़ पेज JaynagarNews के माध्यम से आप सबों के सामने आप सभी छठ, आप सबों को छठ व्रत की, छठ महापर्व की हार्दिक और मंगलमय शुभकामनाएं देते हुए, छठ जब विश्व की सभी प्राचीन सभ्यताओं की स्त्रियां अपने संपूर्ण वैभव के साथ सज धज कर अपने आंचल में फल लिए हुए निकलती हैं घर से बाहर नदी की तरफ, तो ऐसा लगता है जैसे संस्कृति ने स्वयं समय को चुनौती देते हुए कह रही हो, देखो तुम्हारे असंख्य झंझावातों को सहन करने के बाद भी हमारे हिंदू धर्म का वैभव कम नहीं हुआ है। हमारी सभ्यता संस्कृति ज्यों की त्यों है। हम सनातनी हैं और हम ही भारत हैं। हम तब से मौजूद हैं जब से तुम हो, और हम तब तक मौजूद रहेंगे जब तक तुम रहोगे। यही हमारा धर्म है, यही हमारा हिंदुत्व है, यही हम हमारा सनातन है। जब घुटने भर पानी में खड़े हुए छठ की व्रती की सुपली को आप देखिएगा, उसमें जब सूर्य की किरणें उतरती हैं तो ऐसा लगता है जैसे उस स्त्री की सुपली में, हिंदू व्रती स्त्री की सुपली में सूर्यदेव स्वयं भारत, आ, बालक बनकर उतर उतर कर खेलने के लिए उतरे हुए हों उनकी गोद में। और स्त्री का सबसे भव्य और सबसे वैभवशाली स्वरूप माता का ही तो है। और इस धरा को हम भारत माता कहते हैं। और इस धरा को जिस जिन बुजुर्गों ने भारत माता कहा होगा, शायद उनके मन में भी स्त्री का यही स्वरूप रहा होगा। कभी ध्यान से देखिएगा, छठ के दिन जल में खड़े होकर सूर्य को अर्घ देती हुई किसी भी सूर्यव्रती महिला के लिए आपके मन में मोह नहीं बल्कि श्रद्धा का भावना उपजेगा और आपका दिल उसके चरण को स्पर्श करने का करेगा। यही हमारा सनातन है, यही हमारा हिंदुत्व है। अपने हिंदू धर्म के साथ होने का सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि आप अपने समस्त पुरुषों की आशीर्वाद की छाया में होते हैं। बाहर में पहले लोग हंसी उड़ाया करते थे जब माथे से लेकर नाक तक किसी छठ व्रती महिला के चेहरे पर सिंदूर लगा हुआ देखते थे, लेकिन नहीं, छठ के दिन नाक से माथे तक सिंदूर लगा हुआ घाट पर बैठी स्त्री अपनी हजारों पीढ़ी की अजिया सास, ननिया सास की आशीर्वाद की छाया में होती है। और केवल आशीर्वाद की छाया में नहीं होती है वो, बल्कि उन्हीं के स्वरूप होती हैं। उनके दौरे में केवल फूल नहीं, फल नहीं होता है, बल्कि समूची प्रकृति विद्यमान होती है। आप देखिए कितने प्रकृति से जुड़े हुए हमने सारे फलों को, सब्जियों को उस दौड़े में, छींटे में हमने रखा है और प्रकृति को समर्पित करने जा रहे हैं, नदी में समर्पित करने जा रहे हैं, सूर्यदेव को समर्पित करने जा रहे हैं।
और वह समर्पित करने वाली वह स्त्री कोई सामान्य स्त्री नहीं है, वह अन्नपूर्णा सी दिखाई देती है। ध्यान से देखिएगा, उस स्त्री में आपको एक साधारण स्त्री नहीं बल्कि माता कौशल्या दिखेंगी, मैत्रेयी दिखेंगी, उनमें सीता मैया दिखेंगी, उन्हीं में सती अनुसुईया दिखेंगी, उन्हीं में सावित्री दिखेंगी। उन्हीं महिलाओं में आपको पद्मावती भी दिखेंगी, लक्ष्मीबाई भी दिखेंगी और उन्हीं में समेकित रूप से हमें भारत माता भी दिखाई देंगी। इनमें से कोई संदेह नहीं है कि उनके आंचल में बंदकर हमारी सभ्यता हजारों वर्षों तक ऐसे ही सफर करती आई है और आगे भी ऐसी ही सफर करती चली जाएगी। छठ में कोई महामंत्र नहीं होता है, छठ का कोई जप तप विधि विधान नहीं होता है, लेकिन यह एक महापर्व है, आस्था का लोक पर्व है, श्रद्धा का लोक पर्व है। छठ डूबते हुए सूर्य की आराधना का पर्व है। डूबता सूर्य हमारा इतिहास बताता है। और कोई भी सभ्यता तब तक तभी दीर्घजीवी होती है जब अपने इतिहास को वह पूजती है, अपने इतिहास के समस्त योद्धाओं को वो पूजे और इतिहास में अपने विरुद्ध हुए साजिशों को, षड्यंत्रों को और आक्रमणों को याद रखे। अगर इतिहास नहीं है तो आपका वर्तमान बेमानी है। तो डूबते हुए सूर्य की आराधना के पीछे छठ हमें यह संदेश दे जाता है। छठ उगते हुए सूर्य की आराधना का पर्व है। उगता हुआ सूर्य हमारा भविष्य होता है और किसी भी सभ्यता के यशस्वी होने के लिए आवश्यक है कि वह अपने भविष्य को पूजा जैसी श्रद्धा और निष्ठा से संवारे। और हमारी आज की जो पीढ़ी है वह यही चूक रही है, पर उसे यह करना होगा। यह छठ का मूल भाव है। साथियों, मैं खुश होता हूं घाट जाती हुई स्त्रियों को देखकर। मैं खुश होता हूं रास्ते को बुहारते हुए पुरुषों को देखकर। मैं खुश होता हूं छठ के घाट को तैयार करते हुए युवाओं को देखकर। मैं खुश होता हूं उत्साह से, खुशी से लबरेज बच्चों को देखकर। सच पूछिए तो यह मेरी केवल मेरी खुशी नहीं है, यह मेरी मिट्टी की, मेरी सभ्यता की, मेरे देश की, मेरे धर्म की खुशी है। मेरे देश की माताओं, कल जब सूर्यदेव आदित्य आपकी सुपली में उतरे तो उनसे कहिएगा, इस देश पर, हमारी संस्कृति पर, हमारे हिंदू धर्म पर अपनी कृपा यूं ही बनाए रखें, ताकि हजारों वर्ष बाद भी हमारे घर की महिलाएं, हमारे घर की बेटियां, हमारी पुत्रवधुएं यूं ही सज धज कर गंगा के जल में, यमुना के जल में, कमला के जल में या किसी भी पवित्र नदी के पावन जल में खड़ी हो और आपको कहें, उगा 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 हो सूरज देव, भैले अर्घ के बेर।
तो साथियों, जयनगर न्यूज की टीम से, जयनगर न्यूज की टीम के सभी सदस्यों की तरफ से आप सबों को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।